नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Raj school helper. दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर सेशनल या सत्रांक 2021 कक्षा 10 व कक्षा 12 के कैसे भरे जाते हैं स्टेप बाय स्टेप जानकारी इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। अगर आपको भी सत्रांक ऑनलाइन भरना तो वीडियो के साथ आप बने रहे। वीडियो में साथ साथ में आपको मैं इंपॉर्टेंट बातें वो भी मैं आपको बताता रहूंगा। दोस्तों सत्रांक भरने के लिए या तो आप बोर्ड की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर आप विजिट कर सकते हो, या फिर आप हमारी वेबसाइट जिसका नाम है W W dot RajGuruji dot com पे विजिट करोगे। जब आप यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आओगे, नीचे आने के बाद यहाँ पे देखिए आपको एक लिंक दिखाई देगा सेशनल मार्क्स 2021 लॉगिन। इस लिंक पे आपको क्लिक करना है, या फिर आप ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करोगे तो यहाँ पर भी देखिए आपको डायरेक्ट लॉगिन का जो लिंक आपको मिल जाएगा। दोनों में से किसी लिंक पे आप क्लिक कर सकते हैं। जैसे इस लिंक पे आप क्लिक करोगे तो इस तरह से आपके सामने लॉगिन का एक पेज है वो ओपन हो जाएगा और यहाँ पे अपने स्कूल की यूजर आईडी और पासवर्ड डाल के आपको लॉगिन कर लेना है। अब जैसे आप लॉगिन करोगे तो लॉगिन करने के बाद इस तरह का जो इंटरफेस है आपको यहाँ पे दिखाई देगा और सबसे पहले आपके सामने यहाँ पे दो ऑप्शन होंगे। यहाँ पर अगर आप कक्षा 10 के लिए सेशनल मार्क या सत्रांक भरना चाहते हैं तो आपको इस लिंक पे क्लिक करना है। अगर कक्षा 12वीं के लिए सत्रांक भरना चाहते हैं तो आपको इस लिंक पे क्लिक करना है। दोनों के बारे में मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले अपन कक्षा 10 के सेशनल मार्क फिल करते हैं। तो कक्षा 10 के सेशनल मार्क फिल करने के लिए आपको सेकेंडरी एग्जामिनेशन 2021 वाले लिंक पे क्लिक कर देना है। अब जैसे इस लिंक पे क्लिक करोगे तो यहां पर भी देखिए आपके सामने दो लिंक आपको दिखाई देंगे। यहां से आप अपने स्कूल के स्टूडेंट की जो रोल नंबर लिस्ट है वो आपको सेव कर लेनी है। इसके बाद दूसरा जो ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा सेशनल मार्क्स, इस लिंक पे आपको क्लिक करना है। और जैसे इस लिंक पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए आपको चार पांच लिंक और मिल जाएगा। सबका मतलब मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे फिल सेशनल मार्क, यहाँ से आप स्टूडेंट के सेशनल मार्क या सत्रांक भर सकते हैं। इसके बाद अगला ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे प्रिंट चेक लिस्ट, यानी आपने एक बार स्टूडेंट का जो सेशनल मार्क है वो भर दिया, उसको चेक या वेरीफाई करने के लिए यहाँ से उसकी लिस्ट है आप देख सकते हो। इसके बाद मान लीजिए सेशनल मार्क में भरते समय कोई गलती रहेगी, अगर आप उसमें अपडेट करना चाहते हो तो यहाँ पे अपडेट सेशनल मार्क पे क्लिक करके आप उस स्टूडेंट के सेशनल मार्क अपडेट कर सकते हैं। और ध्यान रखना अपडेट केवल आप एक बार ही कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ से आप फाइनली जब सभी स्टूडेंट के सेशनल मार्क भर देते हो तो फाइनली आपको यहाँ से लॉक करना है और लॉक करने के बाद यहाँ से आपको फाइनली प्रिंट है वो कर लेना और ये प्रिंट आपको कहीं पर भी नहीं भेजना, केवल अपने पास सुरक्षित रखना। चलिए सेशनल मार्क भरना शुरू करते हैं और इसके लिए आपको फिल सेशनल मार्क पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। और जैसे इस लिंक पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे जितने भी सब्जेक्ट हैं सारे सब्जेक्ट दिखाई देंगे और आपके स्कूल में कक्षा 10 के अंदर जितने भी स्टूडेंट हैं वो सारे स्टूडेंट आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। देखिए फिलहाल आप यहाँ पे देख रहे हो कि इनके आगे बिल्कुल जीरो जीरो आ रहा है, यानी हमने किसी भी स्टूडेंट के सेशनल मार्क है वो फिल नहीं कर रखे। और इसके सामने आ रखा नोट लॉक, यानी हमने फाइनली लॉक नहीं किया है। अगर आप मान लीजिए स्टूडेंट के सत्रांक भर रहे हो या सेशनल मार्क आप भर रहे हो, बीच में आपने छोड़ दिया तो यहाँ पे संख्या वो अपडेट होती जाएगी। चलिए ये करने के बाद दोस्तों आपको नीचे आना, प्रोसेस पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना। अब जैसे आप प्रोसेस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे सबसे पहले आपको सब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है कि आप पहले कौन से सब्जेक्ट के अंदर सेशनल मार्क फिल करना चाहते हैं। चलिए अपन हिंदी को सिलेक्ट करते हैं। बारी बारी हर एक सब्जेक्ट को आपको ऐसे ही सिलेक्ट करना पड़ेगा। प्रोसेस पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना।
अब जैसे आप प्रोसेस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए एक साइड के अंदर स्टूडेंट के रोल नंबर ही आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। और ध्यान रखना यहाँ पे आपको केवल मैक्सिमम 20 मार्क ही आपको देने, इससे ज्यादा आपको मार्क्स हैं वो नहीं देने हैं। और मार्क्स को पता आपको किस आधार पे देने हैं, इसके बारे में मैंने आपको काफी बार बता भी दिया है, या फिर आप बोर्ड की वेबसाइट पे विजिट करके या फिर हमारी वेबसाइट पे विजिट करके यहाँ से सेशनल मार्क्स से संबंधित जो भी नई जानकारी है यहाँ से आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो और यहाँ से आप पढ़ भी सकते हो। चलिए यहाँ पे एक एक को आपको यहाँ पे टाइप कर देना है और यहाँ पे देखिए प्रेजेंट आ रखा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर दो तीन बातें दोस्तों, अगर स्टूडेंट एब्सेंट है या फिर आप उसको जीरो मार्क देना चाहते हैं या नोट अप्लीकेबल है तो उनमें से आप अपने आवश्यकता के अनुसार कोई भी एक ऑप्शन है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर अपन यहाँ पे एब्सेंट दिखाते हैं तो देखिए यहाँ पे आप कोई भी नंबर फिल है वो नहीं कर सकते। तो वैसे यहाँ पे आपको सबको प्रेजेंट करना पड़ेगा और सभी स्टूडेंट को आपको यहाँ पे जो अपने आवश्यकता के अनुसार नंबर है आपको यहाँ पे देने पड़ेंगे। इसके बाद यहाँ पे देखिए फिलहाल यहाँ पे तीस की सीरीज आ रही है, यानी फर्स्ट पेज में केवल आप तीस स्टूडेंट के जो सेशनल मार्क है वो आपको यहाँ पे फिल करने हैं। उसके बाद आपको प्रोसेस करने, आगे स्टेप है वो चलती जाएगी। अब देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पे हिंदी सब्जेक्ट के सभी स्टूडेंट के जो नंबर है वो फिल कर दिए और यहाँ पे देखिए हिंदी सब्जेक्ट के मेरे केस के अंदर यहाँ पे आठ स्टेप थी, यानी आठ बार मुझे पेज है वो ओपन करना पड़ा। हो सकता है कि आपके केस में संख्या वो कम रहे तो फाइनली आपको प्रोसेस पे क्लिक कर देना। अब जैसे प्रोसेस पे क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे तो हिंदी सब्जेक्ट के सारे जो नंबर है वो कंप्लीट हो गए और आप यहाँ पे देखोगे फाइनली यहाँ पे एक मैसेज है वो यहाँ पे आ चुका है कि रिकॉर्ड नॉट फाउंड। इसका मतलब यही है कि हमने नंबर वो भर दिए। अब जैसे प्रोसेस पे क्लिक करते हैं, ओके पे क्लिक करते हैं तो देखिए वापस पेज वही रिडायरेक्ट होके आ जाता है। इसका मतलब है कि हिंदी सब्जेक्ट के हमने सभी स्टूडेंट के जो नंबर वो फिल कर दिए। आपको एक बार फिर से बैक आ जाना है और बैक आने के बाद फिर से आपको यहाँ पे जो सब्जेक्ट में आप भरना चाहते हैं वो आप सेलेक्ट कर लीजिएगा और प्रोसेस पे वो क्लिक कर दीजिएगा। आगे मैं नहीं भर रहा हूं, केवल डेमो है, मैं आपको यहाँ पे दे रहा हूं। एक बार मैं पीछे लेकर चला हूं, आपको सभी सब्जेक्ट के नंबर वो बारी बारी करके आपको फिल कर लेना। मैं एक बार बैक चलता हूँ। बैक करने के बाद यहाँ पे फिल सेशनल मार्क पे एक बार मैं फिर से क्लिक करता हूं तो आप यहाँ पे देखोगे कि यहाँ पे देखिए हिंदी सब्जेक्ट में एक सौ अट्ठावन स्टूडेंट है, तो यहाँ पे देखिए एक सौ अट्ठावन स्टूडेंट का हमने जो नंबर है वहां पे फिल कर दिए, तो यहाँ पे देखिए एक सौ अट्ठावन लिखा आ गया। इसका मतलब है कि हमने टोटली स्टूडेंट के जो नंबर है फिल कर दिए। तो यहाँ से हमें पता लग जाएगा कि कौन से सब्जेक्ट में हमने कितने स्टूडेंट के नंबर यहाँ पे फिल किए हैं और कितने के नंबर यहाँ पे फिल नहीं किए। एक बार मैं इसकी चेक लिस्ट है वो भी आपको दिखा देता हूं। बैक आ रहा हूं, बैक आने के बाद यहाँ पे देखिए अपन वेरीफाई कर सकते हैं। यहाँ पे प्रिंट चेक लिस्ट पे अपन क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए प्रोसेस पे आपको क्लिक करना है और प्रोसेस से जैसे क्लिक करोगे कौन से सब्जेक्ट को आप वेरीफाई करना चाहते हो, जैसे मैं हिंदी को वेरीफाई करना चाहता हूँ, प्रोसेस पे मैं क्लिक करता हूँ। अब जैसे मैं प्रोसेस पे क्लिक करूंगा तो देखिए इस तरह से एक पेज आएगा और यहाँ पे सभी स्टूडेंट के जो नंबर है वो इस तरह से आ चुके हैं। आप यहाँ पे स्क्रीन पे है वो देख रहे हैं इस तरह से। अगर आपको ये प्रिंट करना है वेरीफाई के लिए तो प्रिंट भी कर सकते हैं, लेकिन लास्ट में सभी यहाँ पे आप देख सकते हो हर स्टूडेंट के सामने यहाँ पे नंबर है वो आ चुके हैं। आपको भी इसी तरह से नंबर है वो फिल कर देना। मैं एक बार बैक आता हूं तो इस तरह से बारी बारी करके आपको कक्षा दस के सभी स्टूडेंट के जो नंबर है वो आपको यहाँ पे फिल करने हैं। अब मान लीजिए आपको अपडेट करना है तो यहाँ से आप अपडेट भी कर सकते हैं। चलिए एक बार मैं अपडेट पे क्लिक करता हूं इसके बारे में भी आपको बता देता हूँ। और यहाँ पे प्रोसेस पे मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पे जिस सब्जेक्ट में आप अपडेट करना चाहते हैं, जैसे हमने हिंदी में अपडेट करना चाहते हैं तो प्रोसेस पे क्लिक करता हूँ। अब देखिए वापस वही ओपन हो गया, वही पेज हो गया जो शुरुआत में हमने ओपन किया था। ध्यान रखना एक बार इसमें आप अपडेट कर पाओगे। पर्टिकुलर उसी स्टूडेंट के नंबर आपको चेंज करने हैं जिसके आप चेंज करना चाहते हो, ये नहीं कि सभी के आपको यहाँ पे चेंज करने, सभी को नहीं करने। प्रोसेस पे आप क्लिक कर सकते हो। अगर यहाँ पे स्टूडेंट की संख्या ज्यादा है तो आप डिस्प्ले नेक्स्ट रिकॉर्ड है वो कर सकते हो, यहाँ पे प्रोसेस आपको नहीं करना है, ठीक है। डिस्प्ले नेक्स्ट रिकॉर्ड आप कर सकते हो। तो इस तरह से आप अपडेट भी है वो कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से अपन कक्षा 10वीं के सेशनल मार्क है वो फिल कर सकते हैं। अब मैं आपको यहाँ पे ट्वेल्थ क्लास का डेमो और दे देता हूँ किस तरह से आप ट्वेल्थ क्लास के भर सकते हैं। तो ट्वेल्थ क्लास के भरने के लिए यहाँ पे देखिए शुरुआत के अंदर आपको सीनियर सेकेंडरी एग्जामिनेशन 2021 का लिंक आपको मिल जाता है। इस लिंक पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए सबसे पहले रोल नंबर लिस्ट है, आप डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए सेशनल मार्क का ऑप्शन आ रखा है, ठीक है, इस पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और वही है सेम की सेम प्रोसेस है, कोई अलग बात नहीं है। और तो यहाँ पे फिल सेशनल मार्क आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपके स्कूल के अंदर जिन सब्जेक्ट की आपको मान्यता मिली हुई है वो सारे सब्जेक्ट आपको यहाँ पे दिखाई देंगे और किस सब्जेक्ट में कितने स्टूडेंट है वो संख्या आपको यहाँ पे दिखाई देगी और यहाँ पे आपको टोटल संख्या दिखाई देगी कि कितने स्टूडेंट के आपने सेशनल मार्क है वो फिल कर दिया। और यहाँ पे सामने आपको दिखाई देगा नोट लॉक, यानी फाइनली यहाँ पे लॉक नहीं है। दोस्तों आपको मैं यहाँ कहना चाहूंगा जब आप फाइनली लॉक कर देते हो तो इसके सामने आपको यहाँ पे लॉक है वो दिखाई देगा कि लॉक हो चुके हैं। उसके बाद आप किसी प्रकार का चेंज नहीं कर पाओगे। यदि एक बार डेट निकल जाती है तो उसके बाद रियर केस के अंदर आप जो फीस है, एक्स्ट्रा फीस देके या फाइन फीस देके आप अपडेट कर सकते हो, लेकिन ऐसी गलती आपको करनी नहीं है कि आपको फीस देके दोबारा स्टूडेंट के नंबर वो फिल करने पड़े। तो ऐसे में आपको पूरी सावधानी से ये सेशनल मार्क है वो फिल करने हैं। मैं यहाँ पे आगे कोई सेशनल मार्क फिल नहीं कर रहा हूं क्योंकि दोनों में प्रोसेस सेम की सेम है, रोल नंबर लिस्ट है वो आ जाएगी। तो दोस्तों इस प्रकार से अपन कक्षा 10वीं और कक्षा 12वीं के स्टूडेंट के जो सेशनल मार्क हैं वो फिल कर सकते हैं। शायद आप समझ गए होंगे, अगर समझ गए हैं तो वीडियो को लाइक कर देना। इसके अलावा अगर आप नहीं समझे हैं, कोई कंफ्यूज है तो आप कमेंट करना, मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। और बताना आज की वीडियो आपको कैसी लगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल पे नए हो तो अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो यार सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा लीजिएगा, ऑल नोटिफिकेशन है उसे भी ऑन कर लीजिएगा ताकि नई नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।